दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको redmi phone के कीबोर्ड साउंड सेटिंग के बारे में बताएंगे कि मतलब अगर आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड ऑन है तो आप उसको कैसे ऑफ़ करेंगे, अगर आपके में ऑफ़ है आप ऑन करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे, आप साउंड उसका कम ज़्यादा कैसे करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आप चले जाइए अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। फ़ोन की सेटिंग्स में आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आप करिए नीचे की ओर स्क्रॉल और नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा एडिशनल सेटिंग्स का, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको लैंग्वेजेस एंड इनपुट पे क्लिक करना है और लैंग्वेजेस एंड इनपुट पे क्लिक करने पर आपको नया इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको मैनेज कीबोर्ड्स पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इमोजी कीबोर्ड दिख जाएगा, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको साइड में नीचे एक सेटिंग का ऑप्शन दिख जाएगा, आइकन, आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा इनपुट का, आप इस पर क्लिक करिए और जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको करना है सबसे नीचे की ओर स्क्रॉल और जब सबसे नीचे स्क्रॉल करेंगे आप तो यहाँ पे आपको एडवांस्ड नाम का एक ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन। आपको इसको ऑन करने के लिए क्या करना है, आप सिंपली यहाँ पे इस पर क्लिक करिए और ये जो है ऑन हो जाएगा। और यहाँ पे ये वॉल्यूम आप जो है इसका साउंड वॉल्यूम एडजस्ट कर सकते हैं, कम या फिर ज़्यादा, ठीक है, जितना भी आपको जिस हिसाब से रखना है वो आप रख सकते हैं। अगर आपके में ऑलरेडी ऑन है और आप इसको ऑफ करना चाहते हैं तो सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करके इसको ऑफ भी कर सकते हैं। तो इस टाइप से आप redmi phone में कीबोर्ड साउंड ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूं आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।